सांस्कृतिक तौर तरीके अलग-अलग होते हैं लेकिन भावना एक जैसी ही होती है देश की ये एक ता ये एक जुड़ता एक दुसरे के लिए अपना पन ये पताता है कि एक राष्ट के रुप में भारत की जड़े कितनी गहरी है और साथियों भारत की यही एक ता हमारे दुश्मनों को खटकती है आज से नहीं बलकि सैंकडों वर्षों पहले गुलामी के लंबे कालखन में भी भारत की एक ता हमारे दुश्मनों को चूपती रही है इसलिए गुलामी के सैंकडों वर्षों में हमारे देश में जितने भी विदेशी आकरांता आये उन्होंने भारत में विभेद पैदा करने के लिए हर मुम्किन कोशिश की उन्होंने भारत को बांटने के लिए भारत को तोड़ने के लिए सक कुछ किया हम फिर भी उसका मुकाबला कर सके क्योंकि एकता का अमरत हमारे भीतर जिवन्त था जिवन्त धारा के रुप में बह रहा था लेकिन वो काल खंड लंबा था जो जहर उस दोर में घोला गया उसका नुक्षान देश आज भी भुगत रहा है इसलिए ही हमने बचवारा भी देखा और भारत के दुश्मनों को उसका फायदा उठाते भी देखा इसलिए हमें आज बहुत सावधान भी रहना है अतीद की तरह ही भारत के उतकर सरुथान से परिशान होने वाली ताकते आज भी मौजूद है वो आज भी हमें तोड़ने की हमें बाटने की हर कोशिश करती है हमें जातियों के नाम पर रडाने के लिए तरह तरह के नरेटिव गड़े जाते है प्रांतों के नाम पर हमें बाटने की कोशिश होती है कभी एक भारतिय भाषा को दूसरी भारतिय भाषा का दुश्मन बनाने के लिए इतिहास को भी इस तरफ पहिश किया जाता है ताकि देश के लोग जुड़े नहीं बलकि एक दूसरे से दूर हो पल् documenting लिस नहीं कि द्युक किल दूस नहीं भी अईने से दूसरे से